Vaishnavi organic dairy farm में आपका स्वागत है। मैं समीर कुमार उर्फ संधीर कुमार शर्मा आज कुछ आयुर्वेदिक पेड़ पौधे से दूध की गुणवत्ता को बढ़ाने के बारे में डिटेल से जानकारी देंगे। उन्हीं कुछ पौधों में नीम, जो सामने आप देख रहे हैं, ये जो नीम का पेड़ है, गिलोय, पपीता का पत्ता हो गया या पपीता है, मुनगा का पत्ता हो गया, या आप जो है बेल के पत्ते, इन सब कंटेंट को जोड़ करके जो हम गायों को जो ज़्यादा मात्रा में खाद्य पदार्थ खिलाते हैं, इन खाद्य पदार्थ से उनकी गुणवत्ता जो है दूध का काफ़ी घट गया है। तो वापस उस गुणवत्ता को कैसे लाना है, ये हम नीम खिला करके, नीम के इस पत्ते को खिला करके, बेल के पत्ते को खिला करके जो है उनके दूध को और खून को शुद्ध कर सकते हैं। एक तो कि एंटीबैक्टीरियल होता है, जिससे उनके खून को या रोग प्रतिरोधक क्षमता में काम करता है, कई बैक्टीरिया रोग से बचाव करता है। ऐसे ही बेल है, ऐसे ही मुनगा है, ऐसे ही जो है पपीता है, पपीता खिला सकते हैं, और ऐसे ही गिलोय है। तो ऐसे ऐसे प्राकृतिक हर चीज़ें हमारे घर के आसपास मिल जाते हैं और लोग उसका सही से इस्तेमाल नहीं करते हैं, जिसके वजह से हमारे गायों को, भैंसों को कई प्रकार का रोग होता है। और दूध में जो टेस्ट है, जो जीभ पर या आपको जो खाने में जो स्वाद आना चाहिए दूध का, वो टेस्ट अपना नेचुरली ढंग से ख़त्म कर देता है। ये जो है क्या होता है कि हम ज़्यादा खेत में खाद्य पदार्थ डाल देते हैं और फिर उससे क्या होता है, खाद्य पदार्थ डालने से वो उसका जो है गाय जो है वही पेड़ पौधा खाती है जो खेत से निकलता है, और फिर जो है हमारी गाय जो खाती है उससे जो उनका नेचुरल जो शक्ति है वो ज़्यादा खाद्य पदार्थ खाने से कम हो जाता है, जिससे उनका गुणवत्ता भी ख़राब हो जाता है और रोग प्रतिरोधक क्षमता भी ख़त्म हो जाता है। तो के बारे में हम बता चुके थे पहले, अब बेल के बारे में बताने वाले हैं। ये आप सामने देख सकते हैं, बेल जो है फरा हुआ है और बेल के पत्ते होते हैं जो आम हम लोग शिवजी शिवजी के पूजा में भी इस्तेमाल करते हैं। ऐसे तो इसको पूजा में करते हैं, लेकिन ये बहुत ही गुणकारी है। अगर इसको हम पशुओं को खिलाएं, इन पत्तों को पशुओं को खिलाएंगे तो क्या हो जाएगा कि इससे जो उनका दूध जो है नेचुरली ढंग से शुद्ध हो जाएगा और उनका खून भी साफ होगा। और अगर पशु जो है या किसी को अगर इसके अंदर ठंडक ज़्यादा होता है, ये बहुत ठंडा होता है, तासीर इसका बहुत ठंडा और शुद्ध है। अगर हम इस पत्ते को पशु को खिलाएंगे सप्ताह में एक बार भी, तो हमारी दूध का जो नेचुरल गुण है वो 100% प्योर शुद्ध हो जाएगा। तो आपसे ये रिक्वेस्ट है कि आप जो है ये बेल का जो पत्ता जो है गायों को सप्ताह में एक बार अवश्य खिलाएं, जिससे उनका दूध भी शुद्ध हो जाएगा और उनका पावर भी बढ़ जाएगा, गाय का इम्यूनिटी सिस्टम भी अच्छा हो जाएगा, रोग प्रतिरोधक क्षमताएं बढ़ जाएगी। तो कई फायदे देगा और जो है छोटी छोटी रोगों से भी मुक्त कर देगा, जैसे खुजली का बीमारी है या तरह तरह की जो प्रॉब्लम है, घाव, वो सब ऑटोमेटिक ठीक हो जाएगा। इसके इतने फ़ायदे हैं। जो आयुर्वेदिक पेड़ है वो है शीशम आयुर्वेदिक पेड़। ये इसको इसलिए कहा जाता है, ये भी काफ़ी गुणकारी है। किसी भी पशु को अगर दस्त हो रहा है या जो जो गोबर पतला हो रहा है या फिर पेशाब में जो मतलब पीलापन है या सूज दर्द हो रहा है या किसी भी तरह का पेशाब में कठिनाई है या पीला हो रहा है या किसी इन्फेक्शन है, उसको ये जड़ से ख़त्म करता है और पशु के दूध भी साफ़ करने में या वो काफ़ी हद तक ये हितकारी है। ये आप देख सकते हैं, मैं एक डंगी इसमें से तोड़ा हूँ और कितना बहुत ही इफेक्टिव पेड़ है शीशम, जो पशु में बहुत ही कारगर है, पशुओं के उपयोग में। नंबर पे जो अमरूद का पेड़ है ये आयुर्वेदिक गुणों से भरपूर है। आप देख सकते हैं इसमें फाइबर भी होता है, इसके अंदर कैरोटीन पाया जाता है जो कि पशुओं के लीवर संबंधित या खाना पचाने में अगर कोई गाय भैंस खाना नहीं खा रही है तो उसको जो है हम इसे खिला करके जो है खाना खाने लगेगी, खाने में रुचि बढ़ा लेगा और अच्छे से डाइजेस्ट करेगा, लीवर को दोबारा रीसेट करेगा और दूध की गुणवत्ता को भी शुद्ध करने में कारगर है। नंबर पे जो हम पेड़ दिखाने वाले हैं जो ऑर्गेनिक और प्राकृतिक और नेचुरली जो सबसे पावरफुल पौधा में से एक है वो है पपीता। तो दोस्तों ये पपीता का पत्ता आप देख सकते हैं, पशुओं को सप्ताह में दो दिन कम से कम इस पत्ते को दे। और ये पपीता आप देख रहे हैं, ये देख सकते हैं, अगर पत्ता नहीं मिले तो पपीता खिला दें। इन पपीते के पत्ते में कम से कम हंड्रेड प्रकार के मिनरल, खनिज मिश्रण और विटामिन और पावर पाया जाता है। ये डाइजेस्टिव में तो अच्छा होता ही है और ओवरी जो गर्भाशय को क्लीन करने में भी गाय भैंस का काम देता है। तो दोस्तों आप ये खिलाने से दूध में क्रांतिकारी मतलब बढ़ावरी या बढ़ा सकते हैं गाय को, दूध काफ़ी देने लगेगी इसको खिलाने से, तो आप इसका इस्तेमाल ज़रूर करें। आठवें नंबर पे जो हम आपको दिखाने वाले हैं जामुन का पत्ता। ये जामुन का पेड़ है, इसमें पत्ता है, ये जो है पशुओं के लीवर भी जो है बहुत सॉलिड करता है, गोबर अच्छा करेगा। प्लस जो गाय का जो इसमें बीटा कैरोटीन पाया जाता है, जिसके वजह से जितने भी पेट संबंधित समस्याएं हैं उसमें बहुत कारगर है। और नेचुरली ढंग से खिलाने से इसे गाय का दूध बहुत शुद्ध हो जाता है। तो आप इन नेचुरली जो छठवें नंबर पे जो आपको दिखा रहे हैं इसका इस्तेमाल करें और पशु के दूध बढ़ाएं।
तो ये सातवें नंबर पे जो ऑर्गेनिक, जो नेचुरली प्रकृति का सबसे जो अच्छे पौधे में से एक है, वो है गिलोय है, जो गुणों से भरपूर है। इसके प्राकृतिक गुणों की इतनी बखान की जाए उतना ही कम है। तो ये एनिमल हस्बेंड्री में इसका उपयोग हम लोग कई तरह की बीमारियों से बचाने के लिए और दूध के शुद्ध करने के लिए बहुत ज़्यादा ही कारगर है। तो अपने पशु को सप्ताह में कम से कम दो से तीन दिन गिलोय अवश्य खिलाएँ। अगर आपके पास पौधा है तो ठीक है, नहीं तो रामदेव बाबा का वो पाउडर भी आता है, वो भी आप पशु को 50 ग्राम के हिसाब से खिला सकते हैं। और इसके साथ ही पपीता का भी आप देख सकते हैं, जिसके बारे में हमने बताया था, वो भी बहुत ही इफ़ेक्टिव और कारगर है। इसका भी आप एनिमल हस्बेंड्री में इस्तेमाल करके क्रांतिकारी दूध में और रोग बचा, रोग से बचाने में क्रांतिकारी जो है आपको फ़ायदेमंद साबित होगा, इसका उपयोग कर सकते हैं। तो दोस्तों एक और जो पौधा है हम आपको दिखाने जा रहे हैं, मुनगा का ये जो पौधा है, इसके पत्ते में सौ से ऊपर जो है ज़्यादा मिनरल, विटामिन और खनिज मिश्रण तत्व इसमें पाए जाते हैं। तो दोस्तों एक चीज़ बताना चाहते हैं कि ये एनिमल हस्बेंड्री और मनुष्यों को बहुत ज़्यादा ही बहुत ज़्यादा ही ये इफ़ेक्टिव है। दूध बढ़ाने के लिए भी ये इफ़ेक्टिव है बहुत ज़्यादा। अगर सहजन या मुनगे का खेती करके आप गायों को खिलाते हैं तो आपका दूध शुद्ध करेगा नेचुरल ढंग से और दूध की उत्पादन भी बहुत बढ़ाएगा। तो आप इसका ज़्यादा से ज़्यादा हरे चारे में भी इस्तेमाल कर सकते हैं और इसको जो है खिला करके आप कई प्रकार के प्रॉब्लम जो है एनिमल हस्बेंड्री में आप ख़त्म कर सकते हैं। तो देख सकते हैं होता है मुनगा का पौधा, इसके पत्ते जो आप गायों को खिला करके कई बीमारियों से बचा सकते हैं, खनिज मिश्रण की कमी दूर कर सकते हैं और दूध उत्पादन में भयानक वृद्धि कर सकते हैं और रोग से बचा सकते हैं, प्लस जो है दूध को शुद्ध कर सकते हैं।